हाँ दोस्तों एक बार फिर मैं सुनिल चुकला आपके सामने आज मिलिये इस गुबारे वाले से बच्चे से गुबारे वाले भाया कहते हैं कभी इन से भी मिलिये कभी ये स्कूल के गेट के बाहर सुबह और छुटि के वक्त मंदिर के बाहर बच्चों के डाक्टर या क्लीनिक के बाहर या फिर कभी मेले में या किसी उत्सो या तेहवार में या फिर एक खुबसूरत आउटिंग हो एक सटीक टाइमिंग के साथ सही वक्त पर जब लोग अपने बच्चों के साथ बच्चों के लिए कुछ वक्त निकालते हैं ये वहाँ पर भी जरूर मिलेंगे आग के बच्चों को खुशियां देने के लिए इस गुबारे वाले को देखकर याद आया किसी को कमतर नहीं समस्ते वसीम उनसे मिलकर देखें कहीं आपसे बेतर हो ये इनसान सुबह अपने बच्चों को भूखा रोता छोड़कर दूसरे के बच्चों को खुसियां देने घर से सुबह निकलता है और देर रात तक अपनी जोपड़ी में पहुंशता जहां उसकी बीबी रा देख रही होती है अपने बच्चों के साथ ये सक्स मुझे बच्चों के क्लीनिक के बाहर मिला मुझे लगा ये यहां क्या कर रहा है उसी समय कई मैलाएं अपने बच्चों के साथ आती दिखी और सभी गुबारे वाले भाईया से गुबारे और खिलाओने खरीदने लगे एक मोल भाओ के साथ मुझे अजीब सा लगा कि यहां भी मोल भाओ इतने कम पैसे में भी है इसे हम आदत कहें या एक मानसिक्ता कि दूसरे से कितना एठलो खैर बच्चे खिलाओने से खिलते हुए चले गए और नए आ गए जब गुबारे वाले भाईया से बात हुई तो धेर सारी बातें पता चली कि वो कहां कहां किस किस वक्त पर अपने गुबारों के साथ पहुंसता है और कितना कमा लेता है मैंने पूछा कितना कमा लेते हो एक दिन में वो बोला यही कोई धाई तीन सो रुपए बच जाते हो बस किसी तरह घर चल जाता है यह कहकर उसके चेहरे पर एक सापाट सी खामोसी चा जाती है मेरे आगे पूछने की हिमत नहीं हुई कि यह सक्स इतने कम पैसे में अपना घर कैसे चला लेता है लेकिन मुझे फक्र भी हुआ कि ऐसे दौर में भी इमानदारी जिन्दा है जब लोग अपने धब्बों पर अभिमान करते हों और गलत को सही साबित करने में लगे हों ऐसे लोग कम होते हैं लेकिन जरूर होते हैं आखिर मैं मैं गुबारे वाले भाईया का नाम पूछा तो उसने बिनमरता के साथ मना कर दिया मुझे लगा कि वो कह रहा है मेरे साथ चल सको तो चलो मेरे घर का रास्ता मत पूछो वो सुभए कभी तो आएगी यह अलफाज साहिर के है मैं उनको याद करते हुए मैं सुनिल चुकला अपनी बात को बिराम देता हूँ इस वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें धन्यवाद